Hello everyone, अभी हम लोग क्लास टेंथ I T में सेक्शन बी के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो देखिए सेक्शन बी में सबसे पहले पांच क्वेश्चन में थ्री क्वेश्चन सॉल्व करना है। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स से है, इसमें सिक्स मार्क्स मिलेगा, वर्ड लिमिट है ट्वेंटी से थर्टी वर्ड्स का। इसमें क्वेश्चन सिक्स है कि communication skills are very important for any business, explain any two elements of a communication process. तो देखिए कम्युनिकेशन स्किल जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी बिजनेस के लिए। हमको इसके आंसर में दो एलिमेंट जो है ना कम्युनिकेशन प्रोसेस से रिलेटेड होते हैं, उनको एक्सप्लेन करना है। तो जैसे इसमें देखिए, इसमें जितने भी एलिमेंट दिए हुए हैं जो कि फाइव हैं, उनमें से दो आपको एक्सप्लेन करना है। इसको समझते हैं। तो इसको लिखेंगे कि the various elements of a communication cycle are, पहला है sender, the person beginning the communication. दूसरा है message, the information that the sender wants to convey. तो देखिए सेंडर कौन होता है, जो कि कम्युनिकेशन को शुरू करता है। मैसेज जिस तरीके से जो इन्फॉर्मेशन है, जो जानकारी है सेंडर भेजता है उसको मैसेज बोलेंगे। Channel, the means by which the information is sent, जिस तरीके से इन्फॉर्मेशन या जानकारी या सूचना भेजा जाता है उसको चैनल बोलेंगे। और receiver, the person to whom the message is sent, और रिसीवर वो व्यक्ति होता है जिसके पास से जो मैसेज या संदेश है वो भेजा जाता है। और फीडबैक होता है कि the receiver's acknowledgement and response to the message, ये जो रिसीवर है वो इसको एक्नॉलेज कर ले कि उसको मैसेज मिल चुका है, वो समझ चुका है, और साथ ही साथ रिस्पांस करे कि मैसेज उसको कैसा लगा। तीन जो पाँच है ना, इनमें से दो आपको इसके एग्जाम्पल इसके आंसर में लिखना है। इसके बाद इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि many any two misconceptions about the entrepreneurship. तो देखिए इंटरप्रेन्योरशिप को लेकर जो मिसकंसेप्शंस है या जो भ्रम है, भ्रांति है, उसमें दो को हमको लिखना है। तो इसमें देखिए टोटल चार दिया हुआ है, चार में से दो आपको लिखना है। पहला जो मिसकंसेप्शन है कि हर बिजनेस आइडिया जो है ना बहुत ही यूनिक होना चाहिए, स्पेशल होना चाहिए। अगर आपके पास कोई यूनिक या स्पेशल बिजनेस आइडिया नहीं है तो आप बिजनेस शुरू नहीं कर सकते। The misconception is that every business idea needs to be unique or special. Second misconception है कि इसको करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए, कि the misconception we have is that a person needs a lot of money to start a business. इसमें थर्ड मिसकंसेप्शन है कि एक आदमी जो है ना बड़ा बिजनेस करेगा तभी वो इंटरप्रेन्योर बनेगा, जबकि ये मिसकंसेप्शन है, भ्रांति है। कोई बड़ा बिजनेस करके इंटरप्रेन्योर नहीं बनता है, छोटे काम करने वाला भी इंटरप्रेन्योर बन सकता है। चौथा जो है ना एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है कि जो इंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो जन्मजात होते हैं और बनते नहीं हैं। इसको हम लोग लिखेंगे कि a misconception we have is that entrepreneurs are born not made. ये भी एक भ्रांति है। अगर आप सीखते जाएंगे सीखते जाएंगे तो निश्चित तौर पे आप भी इंटरप्रेन्योर बन जाएंगे। क्वेश्चन नंबर एट है कि goal setting is a very essential factor in your life. List all the smart methods to set the goals, explain A in brief. तो देखिए सारे के सारे जो स्मार्ट मेथड है ना, S M A R T, इसको हमको लिखना है। और जो ए है इसका, उसको संक्षेप में, ब्रीफ में इसको एक्सप्लेन करना है। तो गोल सेटिंग जो है बहुत ज़रूरी है एक पर्सनल लाइफ में। तो इसका आंसर लिखेंगे कि स्मार्ट गोल्स are, जो स्मार्ट गोल्स होते हैं, एस है स्पेसिफिक, एम है मेजरेबल, ए है अचीवेबल और आर है रियलिस्टिक और टी है टाइम बाउंड। इसको याद कर लीजिएगा, इस साल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आ सकता है वाला क्वेश्चन स्मार्ट वाला और इससे रिलेटेड। और इसमें देखिए ये जो ए है जिसको एक्सप्लेन करना है उसको एक्सप्लेन करेंगे कि कि बड़े बड़े जो गोल होते हैं ना उसको छोटे छोटे भागों में तोड़ देना, जिसके कारण गोल जो है अचीवेबल हो सकता है, गोल को हम प्राप्त कर सकते हैं। अगर हम ज़्यादा बड़ा करना चाहेंगे तो क्या होगा, हमको नहीं मिलेगा। यही अचीवेबल में आता है। तो breaking down big goals into smaller parts will make the goal achievable. अब इसमें क्वेश्चन नंबर नाइन है कि what are the measures to increase the performance of a computer system. कि कंप्यूटर सिस्टम के परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए क्या क्या उपाय किए जाते हैं, ये किए जा सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला तो जो एक्स्ट्रा फाइल उसमें पड़ा हुआ है, जैसे कोई टेम्प्रेरी फाइल है, इमेज है, उनको वहाँ से डिलीट कर दिया जाए कंप्यूटर से, जिसमें ज़्यादा स्पेस उसका बचे और वो अच्छा काम करे। उसके बाद इसमें जो डिस्क क्लीनर सॉफ्टवेयर है ना, वो क्या करता है, अननेसेसरी फाइल्स को क्लीन करने में मदद करता है। तो इसका आंसर को लिखेंगे कि the performance of a computer can be increased by removing any extra files such as temporary files and images. We can use some disk cleaner software which helps us clean up the unnecessary files. अब इसका लास्ट क्वेश्चन है question number ten, how can an individual contribute to sustainable development goals. तो देखिए एस डी जी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं, आते रहे और आएंगे, इसको भी काफ़ी अच्छे से करिएगा आप। तो देखिए इसमें बोलता है कि कोई भी व्यक्ति जो है ना सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है या सतत विकास जो है उसमें कैसे कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो इसका आंसर लिखेंगे कि देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है ना तभी होगा जब हम सब मिलके उसके लिए काम करें। अगर हम इन्वायरमेंट के प्रति एक रिस्पॉन्सिबल नागरिक बन जाएं और उसके प्रोटेक्शन के लिए हम एफर्ट लगाएं, लोगों को अवेयर करें, तो भी जाके जो है ना सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है हो पाएगा। और ये तभी होगा जब हम अपने खुद के सोच से बाहर निकलेंगे, अपना दायरा बढ़ा करेंगे। और इसके लिए गुड क्वालिटी एजुकेशन जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ताकि हमारे दिमाग में विचार आए कि हर व्यक्ति एक बराबर है और इनइक्वलिटी के कारण ही इन्वायरमेंट का डिग्रेडेशन ज़्यादा होता है। इक्वलिटी वाला सोच के साथ अगर हम लोग डेवलपमेंट को लाएँ तो क्या होगा कि जो इन्वायरमेंट है ना उसके ऊपर इम्पेक्ट कम होगा। तो इसका आंसर लिखेंगे कि sustainable development can happen only when each one of us works towards it. One has to become a responsible environment citizen who can protect the environment through our efforts, who can help others to get quality education by reducing inequality in the society. अब नेक्स्ट पार्ट में देखिए सिक्स में से फोर क्वेश्चन को सॉल्व करना है ट्वेंटी थर्टी वर्ड में, इसमें एट मार्क्स है इस वाले सेक्शन में। तो इसमें क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं कि differentiate between relative and absolute hyperlinks with the help of an example. तो सबसे पहले समझेंगे हम लोग कि रिलेटिव और एब्सोल्यूट हाइपरलिंक्स में क्या डिफरेंस होता है और इसको एक एग्जांपल से समझेंगे। तो देखिए an absolute hyperlink will stop working only if the target is moved. तो जो एब्सोल्यूट हाइपरलिंक होता है ना वो तभी काम करना बंद कर देता है जब टारगेट जो है ना चला गया रहता है, मूव कर लिया रहता है। A relative hyperlink will stop working only if the source and target locations change relative to each other. लेकिन जो रिलेटिव हाइपरलिंक है ना वो तभी काम करना बंद करता है जब ये जो सोर्स है और जो टारगेट लोकेशन है ये दोनों एक दूसरे के साथ चेंज होने लगते हैं एक दूसरे के रिलेशन में। Suppose if you have two spreadsheets in the same folder linked to each other and you move the entire folder to a new location, a relative hyperlink will not break a link. तो देखिए अगर हम इस चीज़ को सपोज करें कि मान लीजिए हमारे पास दो स्प्रेडशीट है और एक ही फोल्डर में है जो कि एक दूसरे से लिंक्ड हैं और पूरे के पूरे फोल्डर को हम लोग नए लोकेशन पर ले जाते हैं, तो ये जो रिलेटिव हाइपरलिंक है ना वो लिंक को ब्रेक नहीं करेगा। अब इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए कि what is the utility of text wrapping in a document. तो जो टेक्स्ट रैपिंग होता है डॉक्यूमेंट में उसका यूटिलिटी या उपयोगिता क्या है। तो इसके आंसर में लिखेंगे कि text wrapping refers to the relation of graphics to the surrounding text which may wrap around the graphic on one or both sides, be overprinted behind or in front of the graphic or treat the graphic as a separate photograph or character. तो देखिए टेक्स्ट रैपिंग में क्या होता है कि एक रिलेशन है ग्राफिक का उसके आसपास के जो टेक्स्ट होते हैं उसके साथ में, और ये इस प्रकार के रिलेशन है कि जिसमें ऐसा हो सकता है कि जो ग्राफिक है ना वो रेप हो जाए, लिपट जाए दोनों साइड में या एक साइड में, या ओवर प्रिंट हो जाए उसके पीछे की तरफ या सामने में ग्राफिक में, और ये जो ना ग्राफिक को ऐसा ट्रीट करे कि ये कोई सेपरेट पैराग्राफ हो या करेक्टर हो। इसके बाद इसमें क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि what is the use of macros in a spreadsheet. तो मैक्रोस का स्प्रेडशीट में क्या यूज है, तो इसका आंसर में लिखेंगे कि macros help in saving time in cases when the same set of task are to be done repeatedly like formatting or applying a similar formula in a similar range of data. तो देखिए मैक्रोज जो होते हैं ना वो समय बचाने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं उन परिस्थितियों में जब एक ही प्रकार के काम जो है ना बार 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 किए जाते हैं, जैसे कि फॉर्मेटिंग है या एक ही फार्मूला को बार बार अप्लाई करना है एक ही रेंज के डाटा में। It can be used to name and record a set of actions or set of actions, है ना। तो देखिए क्या कर सकता है कि ये नेम को और रिकॉर्ड को करने के लिए यूज किया जा सकता है एक सेट ऑफ एक्शंस में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इसमें फोर्टीन है कि write any two advantages of online shopping. तो देखिए इजी क्वेश्चन है कि ऑनलाइन शॉपिंग के दो एडवांटेजेज हैं। पहला है कि आपको जाना नहीं पड़ता, स्टोर को विजिट करने के लिए समय बचता है, और जो प्रोडक्ट और सर्विस आपके पास अवेलेबल ना हो लोकल मार्केट में उसको ऑनलाइन आप खरीद सकते हैं। तो इसका ये लिखेंगे क्या customer does not have sufficient time to visit stores, तो ऑनलाइन शॉपिंग कर सकता है वो। सेकेंड लिखेंगे कि प्रोडक्ट और service that is not available in the local market is available online.
Question number fifteen, differentiate between primary key and foreign key. इसके आंसर में लिखेंगे कि primary key is a unique value that identifies a row in a table. तो देखिए प्राइमरी क्या की क्या होता है, एक यूनिक वैल्यू होता है जो कि एक टेबल में रो को आइडेंटिफाई करता है। लेकिन whereas a foreign key identifies a column or set of columns. लेकिन फॉरेन की क्या करता है, कॉलम या सेट ऑफ कॉलम्स को आइडेंटिफाई करता है। In one referencing table that refers to a column or set of columns. और ये किसमें करता है कि रेफरेंसिंग टेबल के द्वारा करता है जो कि रिफर करता है कॉलम को या सेट ऑफ कॉलम को इन अनदर रेफरेंस्ड टेबल, एक दूसरे टेबल में। A table can have only one primary key but a table can have multiple foreign keys. और देखिए एक बहुत बड़ा डिफरेंस है कि एक टेबल में केवल एक प्राइमरी की होता है, जबकि एक टेबल में बहुत सारे मल्टीपल जो है ना फॉरेन कीज हो सकते हैं। अब इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि define the following hotspots. इसमें हमको डिफाइन करना है वाई मैक्स को और वाईफाई को। तो वाई मैक्स क्या होता है, ये वायरलेस कम्युनिकेशन है, है ना। इसका एक ठो तरीका है, डिजाइन किया गया है जिसमें जो है ये मोबाइल ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी जो है ना पूरे के पूरे शहर में या देश में अलग अलग डिवाइसेस के थ्रू दे सकता है। तो वाई मैक्स को लिखेंगे कि it is a wireless communications standard design to provide mobile broadband connectivity across cities and countries through a variety of devices. इसके बाद इसमें वाईफाई है, वाईफाई को लिखेंगे कि वाईफाई तो हम लोग जानते हैं, it is a popular technology that allows an electronic device such as computers or mobile phones to exchange data wirelessly over a network. कि ये बिना कोई तार के वायरलेसली डाटा को एक एक मोबाइल फ़ोन से या कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में ये जोड़ता है, कनेक्ट करता है और ये टेक्नोलॉजी जो है ना काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। अब देखिए इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ चुके हैं जिसमें से हम लोगों को सॉल्व करना है फाइव क्वेश्चन में से थ्री क्वेश्चन को। वर्ड लिमिट है फिफ्टी टू एट्टी वर्ड्स का और टोटल मार्क्स है ट्वेल्व मार्क्स। इसमें क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि elaborate four different types of styles which can be provided in a word processor. इसमें हमको डिफ्रेंशिएट करना है चार अलग प्रकार के स्टाइल्स को जो कि वर्ड प्रोसेसर में प्रोवाइड किया गया रहता है। तो इसके आंसर में लिखेंगे कि paragraph styles control all aspects of a paragraph appearance such as text alignment, tab stops, line spacing and borders and can include character formatting. तो देखिए जो पैराग्राफ स्टाइल्स होता है ना वो सभी प्रकार के एस्पेक्ट्स को जो कि पैराग्राफ में रहता है उसको कंट्रोल करता है। जैसे पैराग्राफ का अपीयरेंस कैसा होगा, टेक्स्ट का अलाइनमेंट कैसा होगा, टेब स्टॉप्स कैसे होंगे, लाइन स्पेसिंग कैसे होंगे, बॉर्डर कैसे होगा, और ये इंक्लूड रखता है अपने में शामिल करके रखता है करेक्टर फॉर्मेटिंग को भी। इसका नेक्स्ट हम लिखेंगे character styles affect selected text within a paragraph such as the font and the size of text are bold and italic formats. और जो करेक्टर स्टाइल्स होते हैं ना वो सेलेक्ट करते हैं टेक्स्ट को एक पैराग्राफ में, जैसे कि फॉन्ट को, टेक्स्ट के साइज को, बोल्ड होगा कि इटैलिक फॉर्मेट में होगा इसको।
फिर नेक्स्ट हम लिखेंगे cell styles include fonts, alignment, borders, background, number formats, for example currency, date, number and cell protection. और जो सेल स्टाइल्स होते हैं ना उसमें इंक्लूड होता है फॉन्ट्स होता है, अलाइनमेंट होता है, बॉर्डर्स होता है, बैकग्राउंड होता है, नंबर फॉर्मेट्स होता है। जैसे कि इसमें एग्जांपल है करेंसी, डेट, नंबर का या सेल प्रोटेक्शन का, ये सब इसमें इंक्लूड रहता है। इसके लास्ट में लिखेंगे कि graphics styles in drawing and presentations include line, area, shadowing, transparency, font, connectors, dimensioning and other attributes. और जो ग्राफिक्स स्टाइल्स होते हैं ना उसमें शामिल रहता है ड्राइंग्स का, प्रेजेंटेशन का, जिसमें लाइन है, एरिया है, शेडोइंग है, ट्रांसपेरेंसी है, फंट है, कनेक्टर्स है, डायमेंशनिंग है और बाकी एट्रीब्यूट्स हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन है कि define the following: A sub totals, B consolidating data. तो सबसे पहले सब टोटल को देखते हैं। तो सब टोटल माने ऐड करना, जितने भी डाटा जो है ना अरेंज्ड हैं उनको एक एरे में। तो इसको लिखेंगे कि sub total adds data arranged in an array that is a group of cells which labels for columns and or rows. तो देखिए एक ग्रुप ऑफ सेल्स और जिसमें लेबल्स होता है, कॉलम्स होता है, रोस होता है ना, उन सब में डाटा को अरेंज करना और अरेंज करके टोटल करना। It is available in data tab using the sub totals dialog, you can select arrays. और ये डाटा टैब में अवेलेबल होता है। सब टोटल डायलॉग को यूज करते हुए हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं एरेज को। Then choose a statistical function such as count, min, max etcetera. इसके बाद एक स्टैटिकल फंक्शन को हम लोग चूज करके कर सकते हैं किसका किसका काम, कि काउंट कर सकते हैं, मिनिमाइज मैक्सिमाइज वाला कार्यों को हम इसे कर सकते हैं। To be applied on arrays, जिसको एरेज पे हम अप्लाइड करेंगे। For efficiency one must choose up to three groups of arrays to which apply which to apply a function. Efficiency के लिए एक आदमी को ना तीन ग्रुप्स ऑफ एरे को चूज करना चाहिए ताकि जो फंक्शन है ना उसमें अप्लाई हो। इसके बी में है consolidating data. Consolidate provides a graphical interface for copying data from one range of cells to another, then running one of a dozen functions on the data. तो जो कंसोलिडेट होता है वो प्रोवाइड करता है ग्राफिकल इंटरफेस को, जिसमें डाटा कॉपी करता है एक रेंज के सेल से दूसरे में। उसके बाद ये बहुत सारे एक डजन फंक्शंस को इसमें रन कर सकता है डाटा में। Consolidation the contents of cells from several sheets can be combined in one place. और कंसोलिडेशन के दौरान में जो कंटेंट होते हैं सेल के ना, वो अलग अलग सीटों के एक ही जगह में कंबाइन हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि what precautions must be taken to improve online security. Online security के लिए कौन कौन से प्रिकॉशंस जो है ना वो लेने चाहिए। तो इसका आंसर है फर्स्ट है कि antivirus and anti spyware programs offer real time protection, monitoring your computer for any changes for by malware software. तो जो एंटीवायरस और एंटी स्पाई सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स होते हैं ना वो रियल टाइम प्रोटेक्शन देते हैं और मॉनिटर करते हैं हमारे कंप्यूटर को। मान लीजिए कोई भी मालवेयर स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर जो है ना उसमें आया हो या वो कोई चेंज ला रहा हो। सेकेंड है using use strong passwords, a combination of alphanumeric and special characters could be used for creating a password that is not so easy to crack or guessed by other users.
और जो पासवर्ड होना चाहिए ना वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए, उसमें सारे के सारे जो स्ट्रांग पासवर्ड के फीचर होने चाहिए। इसका थर्ड है secure transactions because information such as credit cards details or personal information is sent over the network. और जो ट्रांजेक्शन है ना वो काफ़ी ज़्यादा सिक्योर होना चाहिए, सुरक्षित होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ना वो नेटवर्क में डाले जाते हैं, जैसे कि क्रेडिट कार्ड डिटेल्स हैं, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, ये सब नेटवर्क में भेजे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि use encryption software to protect your data from unauthorised users. और हम इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर को भी यूज कर सकते हैं डाटा को प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि अनऑथराइज्ड यूजर्स जो है ना इसको यूज ना कर पाएँ। अब इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि what is D B M S, explain any two advantages of D B M S. तो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का short form D B M S होता है, इसको काफ़ी अच्छे से हम समझे हुए हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट आ सकता है। तो देखिए इसका आंसर लिखेंगे कि database management system is a software package with computer program that controls the creation, maintenance and use of an integrated collection of data records, files and other objects. तो डी बी एम एस क्या है? कंप्यूटर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है, एक पैकेज है कंप्यूटर प्रोग्राम्स का, जो कि क्रिएट करता है, मेंटेन करता है और डाटास को इंटीग्रेटेड यूज करता है। किसके साथ में यूज करता है? रिकॉर्ड्स के साथ में, फाइल्स के साथ में और बाकी ऑब्जेक्ट्स के साथ में। It allows organizations to conveniently develop databases for various applications. और ये जो है ना अलग अलग संगठनों को, ऑर्गेनाइजेशंस को अलाउ करता है कि अपने सुविधा के अनुसार वो डेवलप करें डाटाबेस को अलग अलग एप्लीकेशन के लिए। इसके एडवांटेजेज हैं डाटा इंटीग्रिटी। डाटा इंटीग्रिटी का मतलब होता है कि डाटाबेस से एक्यूरेट और कंसिस्टेंट डाटा जो है ना वो निकले। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि वो डी बी एम एस में ना बहुत सारे मल्टीपल डाटाबेसेस होते हैं जो कि करेक्ट रिजल्ट को प्रोड्यूस करने में हेल्प करते हैं। तो इसको लिखेंगे कि data integrity means the data is accurate and consistent in the database. It is very important as there are multiple databases in D B M S, so it helps to produce the correct result. Second है डाटा शेयरिंग। तो डाटा शेयरिंग में क्या होता है कि डाटा शेयर होना चाहिए आपस में, या जिनको ज़रूरत है या जिनको एक्सेसिबिलिटी है उनके पास। तो इसको लिखेंगे कि in a database the users can share the data among themselves. Data can be shared for multiple purposes with the users located at different geographical locations. Then remote users can also access the database simultaneously. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि the structure of a table I T E M item is given below, suggest suitable data type and size to each column. तो देखिए इसमें एक स्ट्रक्चर दिया हुआ है टेबल में आइटम का, इसमें हमको डाटा टाइप और साइज जो है ना सारे कॉलम का बताना है। पहला है कॉलम नेम, ये है आइटम नंबर, टाइप और साइज को लिखना है। फिर आइटम नेम में लिखना है हम लोगों को टाइप और साइज को, फिर प्राइस में लिखना है, फिर क्वांटिटी में लिखना है। सेकेंड में consider the following table item, table item item number दिया है eleven, twenty two, thirty three, forty four, fifty five और आइटम नेम दिया है soap, powder, face cream, shampoo, soap box. Price दिया है forty, eighty, two fifty, one twenty, twenty, quantity दिया है eighty, thirty, twenty five, hundred fifty.
अब राइट क्यूरीज टू, अब क्यूरीज को लिखना है। पहला है कि display the total amount of each item, the amount must be calculated is the price multiplied by quantity for each item. तो देखिए इसमें क्या एक आइटम का प्राइस दिया हुआ है और टोटल क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करके टोटल वैल्यू को हमको लिखना है। सेकंड में लिखना है display the details of items whose price is less than fifty. तो ऐसे आइटम जिनका प्राइस फिफ्टी से कम है उनके डिटेल्स को लिखना है। तो इसके फर्स्ट के आंसर में लिखेंगे आइटम नंबर इंटीजर्स टेन, ठीक है। उसके बाद देखिए आइटम नंबर वर्चार फिफ्टीन, फिर लिखेंगे प्राइस डेसिमल फाइव कामा टू, फिर क्वांटिटी इंटीजर थ्री। तो ये हो गया फर्स्ट का आंसर। ये बिल्कुल इस प्रकार से प्रैक्टिस कर करके इसको आपको समझना है क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन आएगा ही। अब इसके बी में लिखेंगे फर्स्ट है सेलेक्ट प्राइस एस्टरिस्क, ये जो स्टार सिंबल है ना ये एस्टरिस्क होता है, क्वांटिटी फ्रॉम आइटम। फिर सेकंड में लिखेंगे कि select asterisk from item where price is less than fifty. तो इस प्रकार से आशा करता हूँ ये जो sample paper का सॉल्यूशन है ना काफ़ी अच्छे से आप लोगों को हेल्प करेगा। बहुत सारे क्वेश्चन इसमें क्या सकते हैं, तो आप लोग बिल्कुल आंसर के साथ में इसको याद कर लीजिए। Thank you for watching.